Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, अभी mbbs bds की counseling तो सिक्स ऑफ जनवरी 22 को सुप्रीम कोर्ट की हियरिंग के बाद स्टार्ट हो ही जाएगी। अभी काफ़ी स्टूडेंट के कमेंट्स इस प्रकार से आ रहे हैं कि ayush और वेटनरी की counseling कब से स्टार्ट होगी, क्योंकि जिन बच्चों का admission mbbs bds में नहीं हो पाएगा वो स्टूडेंट ayush और वेटनरी में admission लेना चाहेंगे। तो ayush और वेटनरी की counseling जनरली एमसीसी का first round का रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद स्टार्ट होती है। वैसे अभी तक इसके स्टार्ट होने की एग्जैक्ट डेट तो नहीं है, मगर प्रीवियस ईयर की कैलकुलेशन को देखते हुए अगर एमसीसी के first round का रिजल्ट फिफ्टींथ जनवरी तक आ जाता है तो ये 20 या फिर 25 जनवरी के नियर बाई स्टार्ट हो सकती है। ayush और वेटनरी की counseling तकरीबन एक साथ ही स्टार्ट होंगी, दो चार दिन का डिफरेंस हो सकता है। ayush की जो website है वो double A triple C dot G O V dot in है। इसकी website पर ayush की counseling की जाएगी और इसके बाद में जो वेटनरी की counseling है वो V C I dot draft dot G O V dot in है। इस पर आपको counseling रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन मिलेंगी। तो जैसे जैसे इसके बारे में अपडेट आता रहेगा, शेड्यूल आता रहेगा, हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। अभी हमें वेट करना होगा सिक्स्थ ऑफ जनवरी 22 को सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन का। तो जैसे ही इसका कोई अपडेट रहेगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो आप हमारे साथ बने रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि जैसे ही कोई वीडियो डालें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।